नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पे। एसटीएफ ने लीक हुए तीनों पेपर फ्लैट से बरामद किए। जब भी कोई पेपर लीक की खबर आती है और उस पर वीडियो बनानी होती है तो मन बहुत कचोटता है और बहुत गुस्सा आता है, क्योंकि एक कुछ बदमाशों की वजह से वर्ड्स ऐसे यूज़ करने चाहिए कि ऐसे लोग जिनकी वजह से हज़ारों नहीं लाखों गरीब बच्चे, जो बच्चे सिर्फ इस नौकरी के दम पर अपने परिवार को पालेंगे, उनके पेट पे लात पड़ जाती है। पहले पूरी खबर पढ़ लेते हैं, फिर बात भी करेंगे। तो यूपी पुलिस सिपाही भर्ती का पेपर लीक कराने वाले मुख्य मास्टरमाइंड रवि अत्री को गिरफ्तार कर लिया गया है। एसटीएफ मेरठ, गौतम बुद्ध नगर और लखनऊ की टीम ने अलग अलग ऑपरेशन चलाते हुए रवि अत्री समेत गिरोह के सत्रह सदस्यों को गिरफ्तारी की है। वहीं एसटीएफ की मेरठ यूनिट ने बुधवार सुबह करीब साढ़े छः बजे के आसपास गौतम बुद्ध नगर में ही खुर्जा बस स्टैंड के पास ही रवि अत्री को गिरफ्तार कर लिया। आरोपी के निशानदेही पर लीक कराए गए तीनों पेपर एसटीएफ ने उसके फ्लैट से बरामद किए हैं। आरोपी को पूछताछ के लिए मेरठ लाया गया। यहाँ आरोपी रवि अत्री से बरामद मोबाइल की जांच फोरेंसिक टीम से भी कराई जाएगी। रवि अत्री से पूछताछ में खुलासा हुआ कि उनके गिरोह में 200 से ज़्यादा सदस्य हैं। बहुत बड़ी बात है। इनमें से ज़्यादातर बिहार, मध्य प्रदेश और यूपी के हैं। रवि अत्री गौतम बुद्ध नगर के नीमका गांव का मूल निवासी है। फिलहाल उसने अपना ठिकाना दिल्ली के यूएसडी पटेल नगर में बनाया हुआ है। तो देख सकते हैं कि जो पेपर हैं वो पाए गए हैं, मतलब ये पूरी तरीके से बात अब हो चुकी है। और सुभाष ने भी लीक कराया था R O A R O का पेपर। पूछताछ में रवि अत्री ने बताया कि ये R O A R O का पेपर सुभाष प्रकाश निवासी मधुबनी बिहार ने लीक कराया था। बताया कि पेपर लीक कराने के बाद सुभाष ने इसे राजीव नयन मिश्रा को दिया था। इसके बाद राजीव ने इसे रवि को दिया। रवि ने इस पेपर को गाजियाबाद में बीस लोगों को बेच दिया था। इसके अलावा वेस्ट यूपी में समेत तमाम जगहों पर इस पेपर को अभ्यर्थियों को बेचकर मोटी रकम कमाई गई थी। एसटीएफ आरोपी सुभाष प्रकाश के पीछे लगी है, जो फिलहाल भोपाल में ठिकाना बनाए हुए हैं। तो ये सभी प्रकार के जो लोग हैं जो बिल्कुल गलत कृत्य करके हज़ारों लाखों बच्चों के पेट पे लात मारते हैं, उनके सपनों पे लात मारते हैं, उनके घर वालों के, परिवार वालों के सपनों पे लात मारते हैं। कर्जा ले लेकर बच्चे बड़े बड़े शहरों में पढ़ते हैं, इलाहाबाद हो, लखनऊ हो, कानपुर हो या जो गाज़ियाबाद, बड़े बड़े जो शहर हैं वहाँ पे लड़के जाते हैं, तैयारी करते हैं, मेहनत करते हैं ताकि उनकी नौकरी लगे। बड़ी मुश्किल से एक भर्ती आती है और उस भर्ती पे भी जब इस तरह का ग्रहण लगता है तो लाखों परिवारों में दिए बुझते हैं। केवल बच्चे रोते हैं, अपने घर वालों के सामने कुछ नहीं कर सकते क्योंकि घर वालों के हाथ में कुछ नहीं है, उन बच्चों के हाथ में कुछ नहीं है। लेकिन ऐसे लोगों को ऐसी सज़ा होनी चाहिए कि आगे कोई भी पेपर लीक ना हो, क्योंकि फ़िलहाल गत वर्ष में जितने भी पेपर हुए वो कहीं ना कहीं लीक होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो सरकार को इस पर स्टेप लेना चाहिए, इन लोगों को ऐसी सज़ा मिलनी चाहिए कि पेपर लीक करने की जो सोचें तो उनका रूह कांप जाए कि नहीं, अगर गलती से पकड़ गए तो उनके साथ क्या-क्या हो सकता है। होप है कोई नए नियम आएंगे, कोई बड़ा ऐसा गिरोह जो पकड़ा जाए उसको ऐसी सज़ा मिले कि वो दहल जाएं, तब जाके शायद ये जो परसेंटेज है पेपर लीक की, ये कहीं जाके ख़त्म या फिर कम हो सके। लास्ट तक वीडियो देखिए, बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किया करिए और अपने मित्रों तक ज़रूर शेयर किया करिए, क्योंकि ये news जितनी लोगों तक पहुंचेगी, जितना वो मोटिवेट होंगे, तो शायद सभी का सभी फिर से मन लगा के पढ़ाई करना शुरू करेंगे। लास्ट तक वीडियो देखिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आते हैं आपको दिन शुभ हो।